नमस्कार किसान भाई और पशुपाल को स्वागत है आपका इस चैनल में एक बार फिर से। मैं हूं आपका दोस्त विकास। किसान भाइयों, जब भी हम अपनी गाय और भैंस का दूध बढ़ाने के बारे में सोचते हैं तो सबसे पहले हमारे दिमाग में आता है दोस्तों वो मेडिसिन, वो केमिकल जो हमको मार्केट में मिलता है या इस तरीके के पशु आहार जिससे हम अपने पशु का जो है दूध बढ़ा सकते हैं। लेकिन दोस्तों कुछ ऐसी चीज़ें हमारे घर पर ही उपलब्ध होती हैं जिससे हम जो है अगर कुछ उपाय बनाकर अपने पशु को दें तो हम उसकी दूध को बढ़ा सकते हैं। और ये उपाय बहुत ही कारगर है दोस्तों, इसे बहुत सारे किसान भाई अपना कर देख चुके हैं। तो इसलिए दोस्तों आज मैं आपको यही उपाय के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इस उपाय के बारे में।
अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए खेती किसानी और पशुपालन से जुड़ी जानकारी के लिए, और नोटिफिकेशन बेल को दबाएं, साथ ही ऑल को दबाएं ताकि सभी जानकारी आप तक पहुंच सके सबसे पहले।
तो इस उपाय में हमें जो है सबसे पहले दोस्तों एक अच्छा सा दलिया बनाना है और उसमें जो है सबसे ज़रूरी चीज़ों को डालना है। तो उसके लिए जो है आपको सबसे पहले ज़रूरत पड़ेगा ये गेहूं की दलिया। जो गेहूं का दलिया होता है दोस्तों, इसमें जो है सबसे ज़्यादा मात्रा में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फाइबर होता है, जिससे हमारे जो पशु होते हैं उनको जो है दूध बढ़ाने में बहुत मदद मिलती है दोस्तों। और इसलिए जो है इसका इस्तेमाल यहाँ पर हम कर रहे हैं। तो इसे जो है दोस्तों लगभग हमें जो है दो किलो के आसपास लेना है। तो इसे जो है हमें अच्छे तरीके से पकाना है दोस्तों। तो चलिए इसमें डाल लेते हैं। और इसके अलावा दोस्तों हमें इसमें डालना है लगभग जो है आधा किलो के आसपास ये ग्वार फली। ग्वार फली जो होता है दोस्तों, इसमें जो है कैल्शियम, फास्फोरस और प्रोटीन होता है, जिसकी हमारी गाय और भैंस को ज़रूरत होती है दोस्तों अपना दूध को बढ़ाने के लिए। इसलिए जो है इसका इस्तेमाल करना है। और ये बहुत ही सस्ता और आसान साधन है दोस्तों हमारे पशुओं के शरीर में कैल्शियम की पूर्ति करने का। इसलिए इसका इस्तेमाल तो आपको करना ही चाहिए दोस्तों। जब भी आप अपने पशु को दाना चारा वगैरह दें तो उसमें इसे जो है रेगुलर तौर पर भी ऐसे भी खिला सकते हैं। तो इसे जो है हमें छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है दोस्तों, ताकि इसे जो है पकाने में और हमारे पशुओं को इसे खाने में किसी प्रकार की परेशानी ना हो। तो ये तैयार है दोस्तों। तो चलिए इसे भी जो है इस दलिए में डाल देते हैं। और इसके बाद दोस्तों इसमें जो है हमें लगभग चार लीटर के आसपास पानी डालना है, ताकि ये जो गेहूं है और ये जो ग्वार फली है अच्छे से पक सके। और उसके बाद दोस्तों जब दलिया पकना स्टार्ट हो जाए तो इसमें हमें डालना है लगभग 50 ग्राम के आसपास ये तारा मीरा। ये जो तारा मीरा होता है दोस्तों, इसमें जो है हमारे पशुओं को ज़रूरत का प्रोटीन और फैट मिल जाता है, जिससे उसे दूध बढ़ाने में मदद मिलती है। तो इसे जो है दोस्तों हमें अच्छे तरीके से पीस लेना है। और उसके बाद जो है इस मिश्रण में डाल देना है। तो इसे जो है हमें अच्छे तरीके से पकाना है दोस्तों। इसे और उसके बाद दोस्तों इसे थोड़ा मिलाने के बाद जो है अब हम इसे उतार सकते हैं।
और उसके बाद दोस्तों इसे जो है हमें किसी बर्तन में ले लेना है और उसके बाद इसमें डालना है लगभग जो है 100 ml के आसपास सरसों का तेल। ये जो सरसों का तेल होता है दोस्तों, इसमें जो है एंटीबायोटिक गुण होते हैं, साथ में प्रचुर मात्रा में फैट होता है, जिससे हमारे पशुओं को जो है दूध को बढ़ाने और उसमें फैट की मात्रा को मेंटेन करने में मदद मिलती है। तो इसे डालकर दोस्तों मिलाएंगे। ये जो उपाय है दोस्तों, इसका इस्तेमाल हम अपनी गाय और भैंस दोनों के लिए कर सकते हैं, दोनों का ही दूध इससे अच्छा बढ़ता है। तो अब ये तैयार है, अब हम इसे अपनी गाय और भैंस को दे सकते हैं। इसे जो है दोस्तों किसी भी पशु को दिया जा सकता है, चाहे वो गाभिन हो चाहे ना हो, और इसे लगातार जो है हमें 10 दिनों तक देना है, जिससे हम उसकी दूध को बढ़ा सकते हैं। तो ये थी जानकारी दोस्तों आज की वीडियो में, और ऐसी जानकारी और भी चाहते हैं आप तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी आने वाली घरेलू जानकारियाँ आप तक पहुँच सके सबसे पहले। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।